Hi guys, welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे YouTube channel MBA Pathshala पर आप सभी लोगों का स्वागत है। और स्टार्ट करते हैं आज का अमेजिंग सेशन जो कि हमारा time speed distance का फोर्थ सेशन है। इससे पहले हम लोग 3 सेशंस ऑलरेडी कवर कर चुके हैं time speed distance के, जिसमें हम लोगों ने Time Constant और distance constant, सबसे पहले हम लोगों ने distance constant approach discuss किया था। उसके बाद फिर थर्ड सेशन में हम लोगों ने Time Constant approach discuss किया था और जिसके बेसिस पर हम लोगों ने एक क्वेश्चन भी सॉल्व किया था। ठीक है, तो I hope आप लोगों को वो दोनों कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। मैंने आपको पहले ही बताया कि time speed distance के मैक्सिमम क्वेश्चंस इन दोनों कॉन्सेप्ट से फ्रेम होते हैं। ठीक है, तो अगर आप इनको मतलब समझने की जरूरत है, क्वेश्चन को पढ़ने के बाद हमें इतनी क्लैरिटी होनी चाहिए कि कौन से क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट यूज होगा। ठीक है, सो ये सेशन इन सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। If you guys are targeting CAT, XAT, IIFT, SNAP, NMAT, CMAT, TISS and CMAT, CET, IPMAT, CLAT, campus placement exams and किसी भी एप्टीट्यूड एग्जाम को अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए सारे सेशंस बड़े इंपॉर्टेंट है। Time speed distance और बाकी जितने भी टॉपिक्स मैंने कंप्लीट करे हैं उन सभी की प्लेलिस्ट के लिए आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना पड़ेगा, वहां पर आपको सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। This is our official Telegram channel MBA Pathshala, आप लोग इसको जरूर ज्वाइन कर लेना। इसका लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में पिन मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर 7 तक I think हम लोग डिस्कस कर चुके थे। So moving to the question number 8। ठीक है, अच्छा 8 हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था तो 9th हमें करना है। ठीक है, हाँ, क्वेश्चन नंबर 9 एक बार रीड करो और इसको समझने की कोशिश करो। मैंने एक प्रीवियस क्वेश्चन भी डाला हुआ इसमें। यस, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 9 डिस्कस करते हैं। A naughty bird is sitting on top of a car. It sees another car approaching it at a distance of 12 kilometer. The speed of the two cars is 60 km per hour each. The bird starts flying from the first car and moves towards the second car, reaches the second car and comes back to the first car and so on. If the speed at which bird fly is 120 km per hour, the total distance traveled by the bird. ठीक है, हमें टोटल डिस्टेंस बताना है, बर्ड ने कितना ट्रैवल किया। ठीक है, चलो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए है वो ये है कि मान लो ये हमारे पास कार 1 है। ठीक है, ये हमारे पास कार 1 है, this is the car 1, और इस बॉक्स में हमारे पास कौन सी कार है, कार 2 है। इस बॉक्स में हमारे पास कौन सी कार है, कार 2 है। सिंपल सा अगर मैं लॉजिक लगाता हूं बच्चे, इन दोनों कार की जो स्पीड है, the speed of the two cars is 60 kilometre per hour each. इसकी स्पीड भी 60 किलोमीटर पर आवर है, ये इधर मूव कर रही है, और इसकी स्पीड भी कितनी है, 60 किलोमीटर पर आवर है, ये भी इधर मूव कर रही है। दोनों एक दूसरे की तरफ मूव कर रही है, ऐसा बोला जा रहा है। It's is another car approaching it. Approach करने का मतलब है इनका जो मूविंग डायरेक्शन है वो अपोजिट है, ये इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, वो इस डायरेक्शन में मूव कर रही है। ठीक है, हाँ, The bird starts flying from the first car. अब ये दोनों कार मूव कर रही थी, इन दोनों के बीच में इनिशियल डिस्टेंस कितना था? इन दोनों के बीच में इनिशियल डिस्टेंस कितना था? 12 किलोमीटर, ऐसा बोला जा रहा है। इनिशियल डिस्टेंस कितना था? 12 किलोमीटर था। The speed of the two cars is 60 kilometre per hour each. The bird start flying from the first car. अब एक बर्ड है जो फर्स्ट कार पर बैठी हुई है, वो यहां से सेकंड कार पर जाती है, फिर जब वो वहां से वापस आएगी तो ये फर्स्ट कार थोड़ा आगे चली जाएगी। मतलब एक बर्ड है फर्स्ट कार से सेकंड कार पर, फिर सेकंड से थर्ड पर, मतलब मूव करती रहेगी। अगर मैं आपको कुछ सिनेरियो बताऊं, मान लो ये हमारे पास कार 1 यहां पर थी और कार 2 यहां पर थी, तो जितनी देर में बर्ड यहां से वहां जाएगी तो कार 2 थोड़ा आगे आ जाएगी ना यार। तो बर्ड यहां से यहां गई, फिर जब बर्ड वापस इधर आ रही होगी तो ये कार थोड़ा आगे हो जाएगी, फिर जब उधर जाएगी तो वो कार थोड़ा आगे हो जाएगी, फिर इधर जाएगी तो थोड़ा कार इधर आगे हो जाएगी। तो ये बर्ड कोई एक पॉइंट ऐसा आएगा ना, कोई एक पॉइंट ऐसा आएगा ना कि दोनों कार मिल जाएंगी और बर्ड भी वहीं पर होगी, ठीक है, दोनों कार मिल जाएंगी और बर्ड भी वहीं पर होगी, ठीक है। तो मेरा पॉइंट ये है, हमसे वही पूछा जा रहा है, हमसे पूछा जा रहा है total distance travelled by the bird. आप एक लॉजिकल पॉइंट अगर सोचने की थोड़ी सी कोशिश करोगे, अपने दिमाग में थोड़ा सा जोर डालोगे, तो वो बर्ड जो है ना उसने तभी तक मूव करा है जब तक वो दोनों कार मिल नहीं पाती। समझ रहे हो? वो बर्ड तब तक मूव करती रही जब तक वो दोनों कार मिल नहीं पाती। तो हमें यह निकालना है कि वो दोनों कार को मिलने में कितना टाइम लगेगा, उन दोनों कार को मिलने में कितना टाइम लगेगा। जितना टाइम उन दोनों कार को मिलने में लगेगा ना, उतना ही टाइम उस बर्ड, उतने ही टाइम तक उस बर्ड ने मूव किया है इधर से उधर। ये पॉइंट आपको समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है। जितना टाइम उन दोनों कार को मिलने में लगेगा, उतने ही टाइम तक बर्ड ने क्या किया, मूव किया है। अगर आप थोड़ा सा आगे देख पा रहे हो बच्चे, तो यहां पर क्या लिखा हुआ है, the bird start flying from the first car and moves towards the second car, reaches the second car and come back to the first car and so on. If the speed at which the birds fly is 120 kilometre per hour, bird की स्पीड कार से ज्यादा होगी तभी तो वो इससे पहले वहां पहुंच जाएगी ना। तो बर्ड की स्पीड कितनी है, 120 किलोमीटर पर आवर है। Total distance travelled by the bird. सबसे पहले मुझे बताओ, सबसे पहले एक छोटा सा पॉइंट बताने की कोशिश करो मुझे, जितने टाइम तक कार 1 मूव करेगी उतने ही टाइम तक कार 2 मूव करेगी, बोले तो हाँ या ना। जितने टाइम तक कार 1 मूव करेगी उतने ही टाइम तक कार 2 मूव करेगी। सिंपल सी बात है, दोनों कार अभी यहां पर है, कहीं ना कहीं पर तो वो assume that the two cars have a crash, वो क्रैश हुई है, मतलब वो टकरा गई है। तो जितना अभी कार 1 यहां पर है, कार 2 यहां पर है, दोनों एक साथ चली तो कोई ना कोई टाइम तो आएगा ना जब वो क्रैश हो जाएंगी। मान लो 5 बजे वो यहां पर थी, ये 5 बजे यहां पर है, 5:10 पर क्रैश हुआ तो इसका ट्रैवलिंग टाइम भी 10 मिनट है, इसका ट्रैवलिंग टाइम भी 10 मिनट है। दोनों का ट्रैवलिंग टाइम क्या है, सेम है। दोनों का ट्रैवलिंग टाइम क्या है, सेम है। जब टाइम सेम होता है तो डिस्टेंस का रेशियो स्पीड के रेशियो के बराबर होता है। तो distance travelled by car 1 by distance travelled by car 2 is nothing speed of car 1 upon speed of car 2। दोनों की स्पीड का रेशियो 60 60 है, यानी कि distance travelled by car 1 बराबर होगा distance travelled by car 2।
जितना डिस्टेंस कार 1 चलेगी उतना डिस्टेंस कार 2 चलेगी। तो टोटल 12 किलोमीटर का डिस्टेंस है, तो इसमें से 6 किलोमीटर डिस्टेंस कार 1 ने चला, 6 किलोमीटर डिस्टेंस कार 2 ने चला। कोई मुझे बताएगा ये 6 किलोमीटर का डिस्टेंस कार 1 कितनी देर में ट्रेवल करेगी? और जितनी देर में इसने ये 6 किलोमीटर ट्रेवल किया उतनी देर में उसने ट्रेवल किया, और उतनी ही देर तक बर्ड ने मूव किया इधर से उधर। लॉजिक लगाओ, जितनी देर में कार 1 यहां से यहां पहुंची उतनी ही टाइम में कार 2 यहां से यहां पहुंची, और उतने ही टाइम तक बर्ड ने मूव किया। तो बेसिकली मुझे यह बताना है कि कार 1 ये 6 किलोमीटर का डिस्टेंस कितनी देर में ट्रैवल करेगी। अरे इसका स्पीड कितना है 60 किलोमीटर पर आवर, तो टाइम क्या होता है, डिस्टेंस 6 किलोमीटर, स्पीड कितना 60 किलोमीटर पर आवर। तो 1/10 आवर तक वो गाड़ी, मतलब 1/10 आवर में ये 6 किलोमीटर डिस्टेंस वो ट्रेवल कर लेगी। तो it means 1/10 our तक ही बर्ड ने मूव किया है इधर से उधर, इधर से उधर। लॉजिक लगाओ ना, तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय बर्ड कितना होगा, speed of bird into time of bird. Bird का टाइम कितना है, जितने टाइम में ये वाली कार यहां पहुंची है, जितने टाइम में ये वाली कार यहां पहुंची है उतने ही टाइम में ये वाली कार यहां पर पहुंची है। वो टाइम कितना है, 1/10 आर है। ये आर है किलोमीटर और ये किलोमीटर पर आवर, तो ये आर में आ गया। तो distance travelled by bird, speed of bird कितना है, स्पीड ऑफ बर्ड 120 है, टाइम टेकन बाय बर्ड कितना है 1/10 है। इससे इसको उड़ाया तो कितना है हमारे पास ये 12 kilometre. Distance travelled by bird कितना आ रहा है, 12 किलोमीटर आ रहा है, चेक कर लो। डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय बर्ड कितना आ रहा है, 12 किलोमीटर आ रहा है। यहां तक की बात I hope आप लोगों को समझ में आ गई होगी, ठीक है। जल्दी से बताओ यहां तक की स्टोरी आप लोगों को क्लियर है क्या? बड़ी ही बारीकी से समझने की जरूरत है इस क्वेश्चन को, ठीक है। मतलब बहुत ही अच्छी तरह से समझेंगे, ऐसा नहीं कि हम लोग ऐसे ही कर लेंगे, ऐसे नहीं होगा क्वेश्चन ये, ठीक है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है अगर मैं लिटरली बताऊं तो आप लोगों को, ठीक है। हाँ, मतलब the main point is जितनी देर में वो दोनों कार क्रैश होंगी उतनी ही देर तक बर्ड ने मूव किया है। कुछ लोग इसमें रिलेटिव स्पीड का कॉन्सेप्ट लगाते नजर आते हैं, कहते हैं दो कार अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही हैं तो अपोजिट डायरेक्शन में स्पीड ऐड हो जाती है। रिलेटिव स्पीड ऐसा कहता है कि दो कार अगर अपोजिट डायरेक्शन मूव कर रही है तो दोनों का स्पीड ऐड हो जाएगा। तो इसका स्पीड 60, इसका स्पीड 60, रिलेटिव स्पीड बिकम्स 120। Distance कितना है 12 किलोमीटर इनके बीच में डिस्टेंस है और 120 किलोमीटर इनका रिलेटिव स्पीड है। तो कितनी देर में ये मिल जाएंगी, तो टाइम बराबर रिलेटिव डिस्टेंस 12 किलोमीटर है, रिलेटिव स्पीड 120 है, तो वहां से भी टाइम हमारे पास 1/10 आर आएगा। और इतने ही 1/10 आर तक उस बर्ड ने मूव किया है। बर्ड की स्पीड कितनी थी, 120 थी। 120 इंटू 1/10 कितना आ जाएगा हमारे पास, 12 किलोमीटर आ जाएगा। 12 kilometre is the correct answer to this question.
इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं जिनकी लैंग्वेज बड़ी होती है बट वो सॉल्व करने में बड़े इजी होते हैं। बच्चा क्वेश्चन को पढ़ के डर जाता है, अच्छा बोर्ड इधर से उधर जा रही है भाई कैसे निकालेंगे, हमसे तो नहीं हो पाएगा, बट क्वेश्चन करने में इजी होगा, ठीक है। Moving to the question number 10, ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 10 है, इसको देखते हैं। A and B started running simultaneously from point M towards point N and their speeds were in the ratio 7:1। बहुत अच्छी बात है। Speed of A to speed of B का जो रेशो दिया हुआ है वो 7:1 दिया हुआ। ऑन रीचिंग N, मान लो दो पॉइंट बना लेते हैं, ये पॉइंट यहां पर M है और ये पॉइंट यहां पर N है, ठीक है। M and N बोला जा रहा है ना, A and B started running simultaneously from point M towards point N and their speeds were in the ratio 7:1. On reaching N, A turned back towards M. On reaching N मतलब सिंपल सी बात है, साइमल्टेनियसली मतलब होता है एक साथ। उन दोनों ने, A और B ने M से चलना स्टार्ट किया। भैया A की स्पीड 7 है, B की स्पीड 1 है, रेशो 7:1 है ना स्पीड का, तो सिंपल सी बात है A की स्पीड ज्यादा होगी B से, तो A ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। तो M से लेके N पर पहले कौन पहुंचेगा, A पहुंचेगा। तो जितनी देर मतलब M से निकला, N पे गया और फिर वापस मुड़ गया, ठीक है। ये व्हाइट वाला डिस्टेंस किसने ट्रेवल किया, A ने ट्रेवल किया। और मान लो B यहां से यहां तक पहुंचा। लॉजिक लगाओ जरा, यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आ गई क्या? A यहां से यहां गया और यहां वापस आ गया, ऐसे गया M तक, क्योंकि उसकी स्पीड 7 टाइम्स है B से, तो वो बहुत 7 टाइम्स डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। तो जितनी देर में B यहां से यहां गया, मान लो उतनी देर में A यहां से यहां आ गया। और ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि मिडल पॉइंट है, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि मिडल पॉइंट है, बता देता हूं। मान लो A यहां गया और यहां से फिर वापस मुड़ गया, तो और उतनी देर में B ने मान लो ये डिस्टेंस ट्रेवल किया। तो थोड़ा सा सोचने की जरूरत है, बस आप लोगों को यहां पर थोड़ा सा सोचने की जरूरत है। आपको पता है दोनों सेम टाइम पर निकले थे M से, और ये इनका मीटिंग पॉइंट है, ये इनका मीटिंग पॉइंट है। तो इस मीटिंग पॉइंट पर दोनों सेम टाइम पर मिले हैं अगर आप देखो तो। जो उनके घर पॉइंट M से निकलने का टाइम था वो भी दोनों का सेम था, और इस मीटिंग पॉइंट पर पहुंचने का जो टाइम है वो भी सेम है। लॉजिक लगाओ, सेम टाइम पर निकले, सेम टाइम पर पहुंच गए, तो दोनों का ट्रैवलिंग टाइम सेम है। अगर दोनों का ट्रैवलिंग टाइम सेम है ना, तो जो उनकी स्पीड का रेशो है ना, वही उनके डिस्टेंस का रेशो। आप ट्रैवलिंग टाइम को अज्यूम कर लिया करो अगर समझने में दिक्कत होती है। मान लो वो यहां से 5 बजे निकले थे, 5 PM पर वो दोनों पॉइंट M से निकले और 7 बजे वो यहां पर पहुंच गए। जस्ट इमेजिन, 7 बजे वो यहां पर पहुंच गए। तो दोनों 5 बजे निकले और 7 बजे यहां पर पहुंच गए, ऐसे माना है मैंने, लेट किया है, ऐसा कहीं गिवन नहीं है। तो ए ने कितने घंटे तक ट्रेवल किया? 5 बजे से लेके 7 बजे तक। बी ने कितने घंटे तक ट्रेवल किया? 2 घंटे तक। दोनों का ट्रैवलिंग टाइम सेम है। ऐसे मान के कर लोगे तो I think समझ में आ जाएगा, बट समझ में वैसे भी आ जाना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो दोनों का ट्रैवलिंग टाइम सेम है, तो जो उनकी स्पीड का रेशो है ना, वही उनके डिस्टेंस का रेशो होगा। तो distance travelled by A, distance travelled by B का रेशो भी सेम होगा। ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि जब दो लोगों का टाइम सेम होता है ना, तो उनके डिस्टेंस का रेशो उनके स्पीड के रेशो के बराबर होता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। हमें आगे क्या बोला जा रहा है बच्चे? If the meeting point of the two was 300 meter from M, M से इनका मीटिंग पॉइंट 300 मीटर दूर है, इनका मीटिंग पॉइंट M से 300 मीटर दूर है, तो ये 300 मीटर डिस्टेंस किसने ट्रेवल किया है? ये 300 मीटर डिस्टेंस किसने ट्रेवल किया है? बी ने। ये वाला डिस्टेंस बी ने ट्रेवल किया है। ये डिस्टेंस किसने ट्रेवल किया है? बी ने ट्रेवल किया है। यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आ गई क्या? जल्दी बताओ, यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आ गई क्या? If the meeting point of the two was 300 meter from M, इनका मीटिंग पॉइंट M से 300 मीटर दूर है, इनका मीटिंग पॉइंट M से 300 मीटर दूर है, तो ये 300 मीटर डिस्टेंस किसने ट्रेवल किया है? बी ने। तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय बी कितना है? 300 है। तो हमारे रेशो का 1 एक्चुअल में 300 मीटर है, रेशो का 1 300 मीटर है, तो रेशो का 7 कितना आएगा बच्चे? 2100 मीटर आएगा क्या? 3 टाइम्स 1 का वैल्यू 300, तो 7 का वैल्यू 300 टाइम्स कर दो, 300 इंटू 7 कितना होता है? 2100 मीटर। हाँ या ना? जरा मेरे को बताओ, यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आ गई क्या? जरा मुझे बताओ। बिल्कुल यार, बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। Distance travelled by B ratio में कितना है? 1 है, और एक्चुअल में कितना है? 300। 1 का वैल्यू 300, तो 7 का वैल्यू 7 इंटू 300 कितना आएगा? 2100 आएगा। तो दोनों ने मिलकर कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया? 2400। दोनों ने मिलकर कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया? 2400। हाँ या ना? और हमारे सिनेरियो के अकॉर्डिंग दोनों ने मिलकर कौन सा डिस्टेंस ट्रेवल किया है? हमारे सिनेरियो के अकॉर्डिंग दोनों ने मिलकर कौन सा डिस्टेंस ट्रेवल किया है? एक पूरा राउंड लगाया है, M से N और फिर N से M। M से N अगर डिस्टेंस D है तो N से M भी तो डिस्टेंस D होगा भाई। M से लेके N तक का डिस्टेंस D है, तो उन लोगों ने D फिर ये D, दोनों ने मिलकर 2D distance travel किया है, क्योंकि A यहां से यहां गया, वापस भी आ गया और उसने इतना पार्ट ट्रेवल किया। तो twice of D is nothing 2400, यानी कि 2D का वैल्यू 2400 है। हमसे पूछा जा रहा है डिस्टेंस MN पूछा जा रहा है, MN, तो MN को तो मैंने D assume किया है ना। अगर 2D का वैल्यू 2400 है तो D का वैल्यू कितना होगा? 1200 metre is the correct answer to this question.
कितना प्यारा क्वेश्चन है और कितना इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल हमारे कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन था। हमने कुछ भी तो अलग काम नहीं किया इसमें, अगर आप देख पा रहे हो तो बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था, ठीक है। हम लोगों ने अपने कॉन्सेप्ट से सॉल्व किया Time Constant से। जब हमारा Time Constant होता है तो डिस्टेंस का रेशियो ही स्पीड के रेशियो के बराबर होता है। दोनों की स्पीड का रेशियो दिया हुआ था, इस डिस्टेंस का रेशियो ये हो गया। फिर उसने बोला था दोनों का जो मीटिंग पॉइंट है वो m से 300 मीटर दूर है, it means ये वाला डिस्टेंस 300 है, ये वाला डिस्टेंस b ने ट्रेवल किया था, रेशियो में b ने 1 ट्रेवल किया था, 1 का वैल्यू 300, 7 का वैल्यू 2100। दोनों ने मिलकर 2400 मीटर ट्रेवल किया है एक्चुअल में, बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दोनों ने mn का पूरा राउंड लगाया है ना, m से n फिर n से m। अगर mn के बीच का डिस्टेंस d है तो ये d फिर ये d, तो 2d distance travel किया है। 2d का वैल्यू 2400 है तो d का वैल्यू कितना होगा, 1200 होगा। चेक कर लो, d का वैल्यू कितना होगा, 1200 होगा। I hope आपको ये बात समझ में आने लग रही होगी, ठीक है। Moving to the question number 11 guys, question number 11 की तरफ मूव करते हैं। ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11 है। A man leaves his home and walks at a speed of 12 km per hour, reaching the railway station 10 minutes after the train had departed. If instead he had walked at a speed of 15 km per hour, he would have reached the station 10 minutes before the train's departure. The distance from his home to the railway station. Question को पढ़ो और याद करो सेशन नंबर 1 और 2 की कहानी। जब distance constant होता था, याद करो वो कहानी, जब distance constant होता था तो जो स्पीड का रेशो आता था उसका उल्टा कर देते थे तो टाइम का रेशो आ जाता था। ये कैट 17 का एक्चुअल क्वेश्चन है और मैंने आपको बोला था कि भाई कैट में इजी क्वेश्चंस आते हैं। एक्चुअल में कैट पूरा फोकस करता है कॉन्सेप्ट पर कि बच्चे का कॉन्सेप्ट कितना क्लियर है। कैट को क्रैक करना है तो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। और उसी पे मेरा फोकस रहता है कि बच्चे की कॉन्सेप्ट बिल्डिंग क्लियर कर दो। भैया घर से लेके रेलवे स्टेशन का डिस्टेंस तो हमेशा सेम रहेगा ना, क्या आपके घर से रेलवे स्टेशन का डिस्टेंस डेली बदलता रहता है? नहीं बदलता, तो डिस्टेंस सेम है। जब डिस्टेंस सेम होता है तो जो हमारी स्पीड का रेशो आता है उसका उल्टा कर दो तो टाइम का रेशो आ जाता है। तो पहले उसकी स्पीड कितनी थी, 12 थी, अब उसकी स्पीड कितनी हो गई, 15 हो गई। तो ओल्ड स्पीड न्यू स्पीड का रेशो निकाल लो। मेरी आदत है मैं हमेशा ऊपर न्यू स्पीड लिखता हूं, new speed upon old speed. New speed 15 है, ओल्ड स्पीड 12 थी, तो स्पीड का रेशो कितना आ गया, 5/4। जो हमारा स्पीड का रेशो आ रहा है इसका new time upon old time, new time by old time का रेशो कितना आ जाएगा, 4/5, है ना। New time by old time का रेशो कितना आ जाएगा, 4/5। बोलो जरा, new speed by old speed का रेशो 5/4 है तो new time by old time का रेशो कितना हो जाएगा, 4/5 हो जाएगा। यहां तक की बात आप लोगों को क्लियरली समझ में आ गई क्या? I hope यहां तक की बात आप लोगों को क्लियरली समझ में आ गई होगी। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इसको थोड़ा रिलेट करेंगे। अब मुझे बताओ, जब उसकी स्पीड 12 किलोमीटर पर आवर थी, जब उसकी स्पीड 12 किलोमीटर पर आवर थी, एक मिनट मम्मी मैं अभी आ रहा हूं 10 मिनट में ना, ठीक है।
जब उसकी स्पीड 12 किलोमीटर पर आवर थी तो वो 10 मिनट बाद पहुंच पा रहा था। Reaching the railway station 10 minutes after the train had departed. Train के डिपार्ट होने के 10 मिनट बाद, यानी कि 10 मिनट लेट था। अब इसको रिलेट कर लो, मान लो ट्रेन 10 बजे डिपार्ट करती है, ट्रेन का डिपार्चर टाइम कितना है 10 PM। तो पहले वाले केस में वो 10:10 पर पहुंच पा रहा था, हाँ या ना। फिर बोला जा रहा है if instead he had walked at a speed of 15 he would have reached the station 10 minutes before the train's departure. अब वो 10 मिनट पहले पहुंच जा रहा है तो 9:50 पर पहुंच जा रहा है, क्योंकि यहां पर उसकी स्पीड 15 हो गई, यहां पर उसकी स्पीड 12 थी। तो टाइम में कितना डिफरेंस आ रहा है, एक बार वो 10 मिनट बाद पहुंच पा रहा था और एक बार वो 10 मिनट पहले पहुंच पा रहा है। <coughs> तो टाइम में कितना फर्क आ गया बच्चे, 20 मिनट का फर्क आ गया। टाइम में कितना फर्क आ गया, 20 मिनट का फर्क आ गया। और रेशियो में कितना डिफरेंस आ रहा है, मतलब जो क्वेश्चन में गिवन टाइम है उसमें 20 मिनट्स का डिफरेंस है, एक बार 10 मिनट बाद और एक बार 10 मिनट पहले, तो डिफरेंस कितना आ गया, 20 मिनट का। Sir why are you focusing on difference? Because मुझे न्यू टाइम ओल्ड टाइम के रेशियो का डिफरेंस पता है। रेशियो में डिफरेंस कितना है बच्चे, रेशियो में डिफरेंस 1 है और एक्चुअल में डिफरेंस कितना आने लग रहा है, 20 मिनट आने लग रहा है। रेशियो में जो डिफरेंस 1 आ रहा है वो एक्चुअल में 20 मिनट आ रहा है। रेशियो का 1 यदि 20 मिनट के बराबर है तो रेशियो का 5 कितने के बराबर होगा, 100 मिनट्स के बराबर होगा। आया ना। ये कौन सा टाइम है, ओल्ड टाइम रेशियो में 5 था, 1 रेशियो का 1 एक्चुअल में 20, तो रेशियो का 5 100 मिनट्स। 100 मिनट्स को आवर्स में चेंज करना है तो जस्ट डिवाइड it by 60, इसको 60 से डिवाइड कर देंगे। अब हमें क्या निकालना है, distance from his home to the railway station. Distance निकालना मैंने एक बार नहीं हजार बार आपको बताया बच्चे, अगर डिस्टेंस निकालना है तो आपको कुछ नहीं करना, ओल्ड स्पीड ले रहे हो तो ओल्ड ही टाइम लेना। ओल्ड टाइम निकाला है ना मैंने 100 मिनट्स, इसको आवर्स में चेंज करना है 60 से डिवाइड करके, भूल मत जाना। ओल्ड स्पीड कितनी थी, 12 थी। बहुत सारे बच्चे जोश जोश में 4 ले लेते हैं, बट एक्चुअल में ओल्ड स्पीड वाज 12, तो ओल्ड स्पीड 12 लूंगा। रेशो वाली वैल्यू नहीं लेनी होती जब एक्चुअल डाटा निकालते हैं। ओल्ड टाइम कितना है हमारा, 100 मिनट्स है, आवर्स में चेंज कर लो, 60 से डिवाइड कर दो, 12 से इसको उड़ाना 5 आ जाएगा, इसको उड़ाना कितना आएगा हमारे पास, 20 किलोमीटर। तो घर और रेलवे स्टेशन के बीच में कितना डिस्टेंस है, 20 किलोमीटर। अगर मेरे क्वेश्चन में मैंने गलती करी है तो भाई मेरा डिस्टेंस अलग आएगा जब मैं न्यू स्पीड और न्यू टाइम का यूज करूंगा। आप क्रॉस चेक कर लिया करो। अगर मैं यहां से डिस्टेंस निकालता हूं तो न्यू स्पीड कितना है 15, न्यू टाइम कितना है 1 का वैल्यू 20 मिनट्स, तो रेशियो के 4 का वैल्यू 80 मिनट्स। तो 80 मिनट्स को आवर्स में चेंज कर लो 60 से डिवाइड करके, भाई मतलब ही नहीं है गलत आने का, हमने कहीं गलती थोड़ा ही करी है यार। Distance new speed new time से निकाला तब भी 20 kilometre, old speed old time से निकाला तब भी 20 किलोमीटर, मतलब ही नहीं है गलत आने का, ठीक है। हाँ आप देखो बहुत सारे बच्चे डिस्टेंस को तो ओरली निकाल रहे होंगे, कह रहे होंगे 100 by 65 by 3 into 12, 3 से हटाया कितना 20 किलोमीटर, 3 से 4 काटोगे 4, 4 इंटू 5 20 किलोमीटर। ऐसे कर लोगे आप लोग इस क्वेश्चन को, देख लो जरा। I hope यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने इसलिए कराया ताकि आप लोगों को ना क्लैरिटी हो जाए। क्लैरिटी किस चीज की कि हाँ भाई यार ये जो आदमी पढ़ा रहा है ना वो चीजें एक्चुअल एग्जाम से रिलेट हो रही हैं। और ये तो सिर्फ एक क्वेश्चन कराया है, there are lot of questions जो इन दोनों कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है हमारे एग्जाम में, ठीक है। तो time constant and distance constant मैंने पहले भी बोला है बैकबोन है, इन पे काम करो भाई, ये हर जगह यूज होता है। बोट एंड स्ट्रीम में ये यूज होगा, लीनियर ट्रैक में यूज होगा। रेस क्या होती है? रेस में हमारा टाइम कांस्टेंट ही तो होता है ना। प्रॉब्लम is हम लोग वो फॉर्मूले वॉर्मूले में अटके पड़े हैं। मैं कभी कोई फॉर्मूला यूज नहीं करता, मुझे खुद कोई फॉर्मूला याद नहीं है, मैं बता रहा हूं। अब तुम कहने लगो नहीं सर आपने तो डिस्टेंस बराबर स्पीड टू टाइम यूज करा, ये फॉर्मूला थोड़ा ही है यार हमारे लिए, ठीक है। We are targeting, मतलब इंडिया का सबसे जो टॉप लेवल का एप्टीट्यूड एग्जाम है, कैट की तैयारी कर रहे हैं, तो ये फॉर्मूला है यार डिस्टेंस बराबर स्पीड टू टाइम। क्लास 6 का बच्चा भी जानता है यार, ये तो कोई एक्स्ट्रा चीज नहीं पढ़ा रहा हूं, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी दे रहा हूं। CAT is all about concepts, ठीक है। तो I hope आपको ये 11 के 11 क्वेश्चन समझ में आए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और भी कॉन्सेप्ट सीखेंगे, और भी क्वेश्चंस करेंगे, हर टाइप का क्वेश्चन आपको कवर कराना है, तो जुड़े रहिए इस चैनल के साथ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. I hope आप लोगों को अलग ही फील आ रही होगी। बच्चे मैंने सारे टॉपिक्स ऐसे ही कवर कर रहे हैं, आप जाके देखो तो सही यार, ठीक है। आप रेशियो प्रपोर्शन पढ़ के जाके देखो, आप टाइम एंड वर्क जाके देखो, आप Percentages जाके देखो, आप Averages Mixture एलिगेशन जाके देखो, आप कुछ कोई भी टॉपिक देखो उठा के, इवन Geometry उठा के देखो आप, जो पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा आपको चैनल में, फील ही आएगा आपको क्वांट पढ़ने में, क्वांट का जो डर है ना ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए सी you next session, तब तक के लिए bye bye, take care, bye.